हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि कोण के मान को कैसे निकाला जाता है। इस वीडियो के माध्यम से हम लोग सीखेंगे सबसे आसान तरीका से कोण के मान को निकालने के लिए। तो सबसे पहले आपको लिखना है प्रश्न से। यहाँ पर देखिए प्रश्न में जो भी दिया हुआ है सबसे पहले आपको लिख लेना है। आपको लिखना है कोण ए ओ सी बराबर थ्री एक्स। आपको यहाँ पर लिखना है कोण ए ओ सी बराबर थ्री एक्स। अब देखिए आपको लिखना है यह कोण को, यानी कोण सी ओ डी, यहाँ पर हो जाएगा कोण सी ओ डी बराबर फाइव एक्स। अब आपको लिखना है यह कोण को, तो आपको लिखना है कोण डी ओ बी। तो यहाँ पर हम लोग लिख लेते हैं कोण डी ओ बी बराबर, यहाँ पर देखिए है साठ डिग्री, तो यहाँ पर हो जाएगा साठ डिग्री। अब आपको लिखना है कोण ए ओ बी, यहाँ पर आपको लिखना है कोण ए ओ बी। देखिए यहाँ पर कोई भी मान नहीं दिया हुआ है। आपको एक बात याद रखना है कि एक सीधा लाइन जो होता है उस पर जो कोण बनता है वह 180 डिग्री के बराबर बनता है, यानी यहाँ पर हो जाएगा 180 डिग्री। अब आपको देखिए क्या करना है, यह तीनों कोण को आपस में जोड़ना है और आपको इसके बराबर लाना है। अब देखिए आपको इसको जोड़ना कैसे है। सबसे पहले आपको लिखना है कोण ए ओ सी प्लस कोण सी ओ डी प्लस कोण डी ओ बी बराबर किसके आना चाहिए, बराबर आना चाहिए 180 डिग्री के बराबर। यानी देखिए यह कोण कौन सा है, वह है कोण ए ओ बी। अब आपको यहाँ पर मान को रख करके इस प्रश्न को हल करना है। देखिए यहाँ पर कोण ए ओ सी का मान जो है वह है थ्री एक्स, तो आपको लिखना है यहाँ पर थ्री एक्स को। इसके बाद देखिए यहाँ पर प्लस है, अब आपको यहाँ पर लिखना है कोण सी ओ डी का मान, वह देखिए है फाइव एक्स। अब देखिए यहाँ पर प्लस में आपको लिखना है कोण डी ओ बी का मान, तो कोण डी ओ बी का मान कितना है, वह है साठ डिग्री, तो यहाँ पर हो जाएगा साठ डिग्री। अब आपको देखिए यहाँ पर लिखना है कोण ए ओ बी का मान, देखिए यहाँ पर कोण ए ओ बी का मान जो है वह है 180 डिग्री। अब आपको इसको हल करना है। देखिए आपको इसको हल कैसे करना है, आपको सबसे पहले एक्स वाले राशि को जोड़ देना है, यानी थ्री एक्स और फाइव एक्स को जोड़े तो यह हो जाएगा आठ एक्स, प्लस में यहाँ पर साठ डिग्री रहेगा और बराबर में देखिए यहाँ पर है एक सौ अस्सी, देखिए इधर जो साठ है यह है प्लस में, बराबर के उस पर जाएगा तो किस चीज़ में हो जाएगा, एक सौ अस्सी रहेगा, लेकिन यह संख्या बराबर के उस पर हो जाएगा माइनस में, यानी यहाँ पर हम लोग लिखेंगे माइनस में साठ डिग्री को। अब आपको संख्याओं को घटाना है, एक सौ अस्सी में से साठ को घटाएं तो वह बचेगा एक सौ बीस डिग्री। यहाँ पर देखिए आठ है एक्स के साथ, एक्स के साथ कोई भी संख्या रहता है वह रहता है गुना में, बराबर के उस पर जाएगा तो यह संख्या हो जाएगा भाग में, यानी एक सौ बीस के बट्टा में आ जाएगा आठ। अब आपको आठ से एक सौ बीस में भाग लगाना है, तो आठ से एक सौ बीस में भाग लगाएं तो यह लग जाएगा पंद्रह बार में, यानी एक्स का मान कितना आ गया, एक्स का मान आ गया पंद्रह। अब देखिए यहाँ पर प्रश्न में क्या था, प्रश्न में देखिए यहाँ पर है थ्री एक्स, तो एक्स का मान कितना है, वह है पंद्रह, तो आपको पंद्रह से तीन में गुना कर देना है। पंद्रह से तीन में गुना करें तो यह हो जाएगा पैंतालीस डिग्री। अब देखिए यहाँ पर है फाइव एक्स, तो एक्स का मान है पंद्रह, पंद्रह से आपको पाँच में गुना कर देना है, यानी वह हो जाएगा पचहत्तर डिग्री। अब आपको देखिए इसको चेक करना है कि यह जो हमारा बना हुआ है वह सही है कि नहीं। तो आपको क्या करना है, जितना भी कोण का मान आया हुआ है उसको आपस में जोड़ करके देखना है कि वह एक सौ अस्सी डिग्री के बराबर है कि नहीं। देखिए यहाँ पर है पैंतालीस डिग्री, तो सबसे पहले लिखेंगे हम लोग पैंतालीस डिग्री को, इसके बाद प्लस में लिखेंगे पचहत्तर डिग्री को, और यहाँ पर देखिए है पहले से साठ डिग्री, तो हम लोग यह तीनों कोण के मान को आपस में जोड़ेंगे। पाँच और पाँच को जोड़े तो यह हो जाएगा दस, दस का हो जाएगा जीरो हासिल एक, छः और सात तेरह, तेरह और चार सत्रह और एक था हासिल तो यह हो जाएगा अठारह। देखिए यह तीनों कोण के मान को जोड़ने पर एक सौ अस्सी डिग्री के बराबर आ रहा है। तो आप इस तरह से आसानी से कोण के मान को निकाल सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।